चैनल में आप सभी स्टूडेंट का बहुत बहुत स्वागत है। हम सभी स्टूडेंट्स के लिए हर दो दिन में एक वीडियो डाल रहे हैं। आप सभी इन वीडियो को देखकर टेक्निकल की तैयारी कर सकते हैं और आप किसी भी एग्जाम को पास कर सकते हैं। ये मेरी जिम्मेवारी है, लेकिन ये जिम्मेवारी तब है जब आप हमारे पूरे वीडियो को लगन से, मन से देखें और उनसे जो भी तुम्हें ज्ञान मिल रहा है उन ज्ञान को अर्जित करें। और वीडियो देखने के बाद यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल Fitter Fighter को सब्सक्राइब करें। ये जो मैंने बोला है कि ये मेरी जिम्मेवारी है, लेकिन ये जिम्मेवारी तब है जब आप हमारे वीडियो के जो मेन मेन पॉइंट हैं, मुख्य मुख्य जैसे मैं स्टेटमेंट बताऊंगा, उन स्टेटमेंट को आपको देखना पड़ेगा और सीखना पड़ेगा। शायद आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे स्टेटमेंट मिल जाएं जो आपको कहीं और जगह नहीं मिलेंगे या नहीं मिले होंगे, वो इस वीडियो में आपको मिल जाएंगे। तो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं, आप ध्यान से वीडियो देखें और उनके पॉइंट टू पॉइंट समझें। इस वीडियो में मैं लगभग हंड्रेड क्वेश्चन कवर करूंगा, एक एक करके क्वेश्चन बताऊंगा किस तरीके से हमें क्वेश्चन को समझना है और करना है। हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, सोल्डरिंग एक टेम्परेरी फास्टनर है, इसके बारे में सही कथन नहीं है। तो सबसे पहले मैं इस क्वेश्चन का आंसर बताऊंगा कि इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इसके बाद मैं अदर क्वेश्चन बताऊंगा। हमें सोल्डरिंग के बारे में बताना है कि सही कथन नहीं है। तो जो नहीं वाला क्वेश्चन आता है स्टूडेंट, वो नहीं में हमें ये देखना पड़ता है कि ये नहीं लिखा हुआ है, लेकिन हमें इसमें बताना है हाँ वाली जो है वो छांट के हमें ऑप्शन से अलग कर देना है। तो जो पहला ऑप्शन है सीटों में होती, ये तो है यस है। इलेक्ट्रिक सामान में होती, ये भी यस है। ये बेस धातु नहीं पिघलती है, तो सोल्डरिंग में बेस धातु नहीं पिघलती है, ये भी होता है, यानी नहीं वाला ऑप्शन ये हो नहीं सकता। तो सबसे लास्ट जो आंसर है ये हमारा सोल्डरिंग में नहीं होता है, और नहीं हमें बताना था कि सोल्डरिंग में कौन सा कथन सही नहीं है, तो इसमें चौथा नहीं है और ये तीनों पहले वाले हैं। अब मैं इसमें और क्वेश्चन आपको बताता हूँ कैसे। सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो आपके क्वेश्चन में ही छिपा हुआ है। सबसे पहला वाला क्वेश्चन जो है, यह एक सोल्डरिंग टेम्परेरी फास्टनर, देखिए इसमें लिखा हुआ है, ये भी अपने आप में एक क्वेश्चन है कि सोल्डरिंग किस तरीके का फास्टनर होता है, सोल्डरिंग टेम्परेरी फास्टनर होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो इसमें छिपा हुआ है सीटों में, तो दो सीटों को जोड़ने के लिए, दो सीटें जो रहती हैं इनको जोड़ने के लिए हम सोल्डरिंग का उपयोग करते हैं। इलेक्ट्रिक, इलेक्ट्रिक तार जोड़ने के लिए भी हम सोल्डर का उपयोग करते हैं। जिस तरीके से हम टीवी या अपने किसी मोबाइल या डीवीडी किसी चीज़ को भी सुधरवाने जाते हैं तो सोल्डर से वो डोरी इलेक्ट्रिक सामान को जोड़ता है। इसके बाद बेस धातु नहीं पिघलती है, ये भी सही बात लिखी हुई तीसरे ऑप्शन में लिखी हुई। जैसे मान लीजिए मैं इस सीटों को जोड़ रहा हूँ, ऊपर जो मैंने दिखाया है, तो इस सीटों में जब इसको जोड़ा जाता है तो जो बेस धातु रहती है, हमारी सीटें बेस धातु हैं, तो ये ये नहीं पिघलती हैं, केवल हमारा जो सोल्डर वायर होता है वो पिघलकर इसके ऊपर लेपित हो जाता है, अर्थात जॉइंट के बीच में भर जाता है। इसीलिए सोल्डरिंग में बेस धातु नहीं पिघलती। बेस धातु जो पिघलती है वो वेल्डिंग में पिघलती है, सोल्डरिंग में नहीं पिघलती है। तो हम इस तरीके से बहुत सारे क्वेश्चन समझ समझ के कर सकते हैं और क्वेश्चनों का आपको गिनती बढ़ाना पड़ेगी। एक क्वेश्चन रटने से हमें फ़ायदा कम होगा, जब हम ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन समझेंगे तो हमारे जो क्वेश्चनों की कनेक्टिविटी होगी वो कनेक्टिविटी बढ़ जाएगी। हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हमारा दूसरा क्वेश्चन है, सोल्डर में सोल्डरिंग में सॉरी सोल्डरिंग में सोल्डर का प्रयोग होता है, यह किसका मिश्रण होता है? जो हमारा सोल्डरिंग में जो एक वायर का यूज होता है, सफ़ेद रंग का जो वायर होता है वो सोल्डर वायर कहते हैं। उसमें सोल्डर, तो सोल्डर में क्या क्या मिला रहता है? तो सोल्डर में जो होता है लेड और टिन होता है, P B P B plus S N होता है। उसमें मतलब लेड का संकेत जो होता है वो पी बी होता है। देखिए P B plus S N lead tin दिया गया है, तो इसका दूसरा आंसर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, साधारण सोल्डर का गलनांक कितना होता है? हमारे सोल्डर का जो गलनांक होता है वो 96 डिग्री से स्टार्ट होता है और 450 डिग्री से कम अर्थात साढ़े तीन सौ डिग्री सी तक लगभग जाता है इसमें हमारा सोल्डर का गलनांक। सबसे कम वाला जो सोल्डर होता है वो 96 डिग्री सी पर पिघल जाता है और सबसे ज़्यादा वाला जो होता है वो चार सौ पचास, तीन सौ पचास डिग्री सी, अर्थात इसको हम ये भी कह सकते हैं 450 डिग्री सी से कम। ये भी कई किताबों में लिखा हुआ है कि सोल्डर का गलनांक 450 डिग्री सी से कम होता है। अब साधारण सोल्डर्स में लिखा हुआ है, ये हमें समझना पड़ेगा। साधारण सोल्डर का जो गलनांक होता है वो होता है 205 डिग्री सी, जिसमें 50% हमारा लेड होता है, लेड की मात्रा 50% होती है और टिन की मात्रा भी लगभग फिफ्टी, फिफ्टी परसेंट दोनों रहते हैं। तो ये क्वेश्चन भी आप याद रखेंगे साधारण सोल्डर। अब ये जो दोनों आंसर लिखे हुए हैं और आंसर, तो जो हमारा 96 है ये और जल्दी पिघलने वाला सोल्डर होता है, जो साधारण सोल्डर नहीं होता है वो 96 पे। और जो इसके बाद आगे जो अगर हम जी हमने बताया 450 डिग्री सी से कम, तो ये सी में ये लिखा हुआ है और नाइन नौ सौ साठ डिग्री सी लिखा हुआ है, ये हमारा एक ब्रीजिंग होता है वो 450 डिग्री सी से अधिक पर होती है और 900 डिग्री सी तक होती है, 900 डिग्री सी से अधिक नहीं होगी। तो इस तरीके से हमारे सारे क्वेश्चन हो सकते हैं। फोर्थ क्वेश्चन करते हैं, सोल्डर का गलनांक कम करने के लिए क्या मिलाते हैं? तो ये क्वेश्चन हमें याद करना पड़ेगा कि जो हमारा सोल्डर है, मान लीजिए हमारा सोल्डर का मेल्टिंग पॉइंट 300 डिग्री सी है, लेड टिन है उसमें, लेकिन हमें इसके गलनांक को कम करना है, मान लीजिए 96 डिग्री सी पर ले जाना है, तो इसके लिए हमें क्या मिलाना पड़ेगा? तो इसका जो आंसर है वो आंसर है बिस्मथ। इसमें हम बिस्मथ मिलाते हैं, बिस्मथ मिलाने से हमारा सोल्डर का गलनांक कम हो जाता है, अर्थात कम डिग्री सी पर गल जाता है। लेकिन हम इसको याद कैसे करेंगे? तो इसको हम बिस्मथ को हम बिस से याद करेंगे। बिस, तो बिस आप जानते हो, बिस जो खा लेता है उस व्यक्ति की उम्र अधिक नहीं होती है, अर्थात उसकी उम्र कम हो जाती है। बिस, बिस का मतलब होता है जहर, जिससे किसी की आयु कम हो जाती है। तो सोल्डर की आयु भी कम हो जाती है क्योंकि उसने विष खा लिया, अर्थात उसमें उन्होंने विष मिला दिया है। तो विष जो होता है वो जहर होता है और जहर से किसी भी आयु को कम किया जा सकता है। तो सोल्डर का गलनांक कम करने के लिए हम विष, विष का याद रखेंगे कोड वर्ड, तो विष से बिस्मथ, तो बिस्मथ मिलाने से सोल्डर का गलनांक कम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, अब एक में हमने सोल्डर का गलनांक कम किया, इसमें मैं सोल्डर का गलनांक अधिक करने के लिए क्या मिलाते हैं? तो सोल्डर का गलनांक अधिक करने के लिए देखो बिस्मथ तो होगा नहीं, क्योंकि अभी पिछले क्वेश्चन में मैं कर चुका हूँ। इसमें जो मिलाते हैं एंटीमनी मिलाते हैं। एंटीमनी मिलाने से गलनांक को बढ़ाया जा सकता है। जैसे मान लीजिए 100 डिग्री सी किसी सोल्डर का गलनांक है, इसको बढ़ा करके हमें मान लीजिए 205 डिग्री सी पर ले जाना है, तो इसमें हम एंटीमनी की तीन से चार परसेंट मात्रा मिलाएंगे। लेकिन एंटीमनी को कैसे याद रखोगे? एंटीमनी को हम मनी से याद करेंगे। मनी, मनी मतलब पैसा, जिसके पास पैसा है उसकी उम्र अधिक है, क्योंकि उस पर खान पान पे अधिक ध्यान रहता है, वो अच्छे कपड़े पहनता है, अच्छा इलाज करवाता है। तो मनी है तो उम्र अधिक है, और मनी है तो हमारा सोल्डर का गलनांक भी अधिक है। इसीलिए हम मनी से याद रखेंगे, जिसमें एंटी मनी है तो मनी है मतलब पैसा है, अर्थात सोल्डर का गलनांक भी अधिक है, उसकी उम्र भी अधिक है। तो एंटी मनी को इस तरीके से कोड वर्ड से हम याद रखेंगे। इसमें नीचे लेड भी लिखा हुआ है, कॉरोजन रेजिस्टेंस होता है जो, और टंगस्टन कटिंग टूल पे मिलाया जाता है, जिससे हमारे कटिंग टूल गर्म हो जाने पर भी उसकी कटिंग एज खराब नहीं होती है। सिक्स क्वेश्चन करते हैं, सोल्डरिंग आयरन का बिट किसका बना होता है? सोल्डरिंग आयरन का बिट हम किसे कहते हैं? सबसे पहले मैं बिट का आंसर बता देता हूं। सबसे फर्स्ट आंसर राइट आंसर होता है कॉपर का बिट होता है, कॉपर का बना होता है। अब बिट किसे कहते हैं ये नेक्स्ट क्वेश्चन में बता देता हूँ। सोल्डरिंग आयरन इस तरीके से जैसे मान लो है स्ट्रेट सोल्डरिंग आयरन, तो उसके आगे वाला एक मुंह होता है, ये आगे वाला, इसे हम बिट कहते हैं, जिससे हम गर्मी को ट्रांसफर करते हैं। किसको ट्रांसफर करते हैं? सोल्डर वायर को। सोल्डर वायर क्या करता है? सोल्डर वायर पिघल जाता है, पिघल के क्या करता है? हमारे सीटों को, तारों को जोड़ता है। तो इस तरीके से क्रम से हमें कोई चीज़ समझना है कि यानी ये बिट क्यों बनाया गया और कॉपर का क्यों बनाया गया। कॉपर का इसलिए बनाया गया क्योंकि कॉपर जो होता है, मैं पिछले वीडियो में बताया था कि कॉपर जो होता है हीट का सबसे अच्छा चालक होता है, वो हीट को आसानी से ट्रांसफ़र कर देता है। तो हम जो सोल्डर वायर ऐसे लगाएंगे तो हमारा बिट रहेगा, ये आगे वाला हिस्सा, ये अपनी हीट को वायर को ट्रांसफ़र कर देगा, वो वायर पिघल करके ज्वाइंट में भर जाएगा। तो इस तरीके से ये सोल्डर वायर का बीट होता है कॉपर का। चांदी जो होता है ये विद्युत का सबसे अच्छा चालक होता है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। सोना जो होता है इसमें मेलेबिलिटी सबसे अच्छी, अच्छी होती है। और आयरन जो होता है आज के समय में अधिकतर उपयोग आयरन का बहुत अधिक उपयोग उच्च स्तर पर हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, सोल्डरिंग में फ्लक्स का प्रयोग क्यों किया जाता है? अब सोल्डरिंग में एक फ्लक्स वर्ड आ गया तो सबसे पहले मैं इसका आंसर बताऊंगा, फिर इसके बाद बताऊंगा ये होता क्या है। पहले इसका आंसर सुन लीजिए। जॉइंट को साफ करता है, सही बात है। जॉइंट को पिघलाता है, सोल्डर को पिघलाता है, सॉरी दूसरे ऑप्शन में दिया गया। तीसरा है सोल्डर को बहाना, बहाता है, पेनिट्रेट करता है, तो इसके answer fourth answer right answer हो जाएगा सभी। अब मैं बताता हूँ कि फ्लक्स होता क्या है। जब हम किसी सोल्डरिंग आयरन द्वारा, ये सोल्डरिंग आयरन है, इसके द्वारा किसी इस वायर को पिघलाते हैं, सोल्डर वायर को, तो इसमें क्या होता है, इसका ऑक्सीडेशन होने लगता है। जिस जॉइंट पे हम पिघलाकर सोल्डरिंग करते हैं तो उस ऑक्सीडेशन को रोकने के लिए, अर्थात ये वातावरण के प्रभाव को रोकने के लिए एक अलग से पेस्ट लगाया जाता है या पाउडर लगाया जाता है। तो उस पाउडर को या पेस्ट को हम फ्लक्स कहते हैं, अलग से डाला जाता है। जिस तरीके से हम किसी दूध को साफ़ करने के लिए, जब कोई मिठाई में दूध को साफ़ या सीरे को साफ़ किया जाता है, सॉरी सीरा जो होता है शक्कर का, तो उसको हम दूध से साफ़ करते हैं, दूध डाल देते हैं सीरे के अंदर शक्कर के, तो शक्कर का सीरा का मेल मेल जो होता है वो कट जाता है, तो फ्लक्स के रूप में हम उसका उपयोग करते हैं। फ्लक्स का मतलब होता है ऐसा पदार्थ जो हमारे सोल्डरिंग का जो मेटल होता है उसको साफ कर देता है, पिघला भी देता है और लिक्विड भी बना देता है। तो ये सारे काम फ्लक्स के द्वारा किए जाते हैं।
फ्लश को हम हिंदी में गालक के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आठ क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन यदि आप ध्यान से नहीं पढ़ोगे तो आपको आंसर लगाने में दिक्कत होगी। किसी सीट में बेंडिंग फोर्स हटाने के बाद बेंडिंग डिफॉर्मेशन का एक हिस्सा अपनी मूल अवस्था में आ जाता है, उसे क्या कहते हैं? देखो इसको मैं एक चित्र बना के दिखा देता हूँ। जब किसी सीट को मान लीजिए हमने इस तरीके से बेंड किया है, तो ये जब हम बेंड करते हैं तो ये, ये जो हमने अभी काम किया है ये डिफॉर्मेशन हुआ। डिफॉर्मेशन ये शब्द इसमें लिखा हुआ है। डिफॉर्मेशन का मतलब होता है कि किसी सीट को फॉर्म में दे देना, कोई आकार बना देना। आकार बनाने को बोलते हैं फॉर्मेशन और डिफॉर्मेशन। तो ये हमने आकार बना दिया है, लेकिन इसमें क्या होता है, जब सीट को हम मोड़ेंगे तो मुड़ तो जाएगी, लेकिन जब इस पर से हम फोर्स हटा देंगे, बल को हटाने के बाद, इसमें लिखा होगा फोर्स को हटाने के बाद, देखिए ऊपर लिखा हुआ है कि फोर्स को हटाने के बाद बेंडिंग डिफॉर्मेशन का एक हिस्सा मूल अवस्था में आ जाता है। अर्थात मूल अवस्था कैसे, ये बता देता हूँ। ये सीट हमारी ऐसी थी, सीधी सीधी थी हमारी सीट। तो ये क्या होता है, जब हम बल हटाते हैं तो सीट बैक आ जाती है हल्की सी, लेकिन थोड़ी सी बैक आती है। तो इस थोड़ी सी बैक आने को क्या कहते हैं, तो इसको बोलते हैं स्प्रिंग बैक, क्योंकि ये जब मोड़ा तो आ गया और जब वापस हो रहा तो इसको स्प्रिंग बैक कहा जाता है। तो इसका सेकेंड आंसर राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि ये स्प्रिंग की तरह कार्य कर रही है। मोड़ा तो मुड़ गई और थोड़ा पीछे जा रही है, लेकिन पूरी पीछे नहीं जाएगी, थोड़ी सी पीछे जाएगी, थोड़ा सा बैक होगी, इसे स्प्रिंग बैक के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, जब सीट को दोनों साइडों से मोड़ना हो, सीट को दोनों साइडों से मोड़ना हो तो कोने से क्रैक को विकसित होने के लिए क्या करते हैं? एक इस तरीके की सीट है, मान लीजिए ये सीट है। अब इस सीट को हमें क्या करना है, इधर से मान लीजिए इधर से हमने एक कॉर्नर को कट कर दिया है, एक कॉर्नर हटा दिया, मान लीजिए इस तरीके से हमने हटा दिया। अब इस सीट को ऊपर की तरफ इधर से मोड़ना है और इधर से ऊपर की तरफ हमें मोड़ना है। तो हमें जब ऊपर की तरफ मोड़ना होगा तो इधर से कॉर्नर जो है इधर फटने लगेगा, तो फटने लगेगा क्योंकि इस सीट को इधर से ही मोड़ना है, हमें इधर से ही मोड़ना है। तो इस कॉर्नर पर फटने से बचाने के लिए एक होल कर देते हैं, एक ड्रिल होल छोटा सा कर देते हैं, दो एम एम का या तीन एम एम का। इससे क्या होता है कि ये कॉर्नर फटता नहीं है, क्रैक नहीं होता है। तो इसके लिए देखिए इसमें थर्ड आंसर दिया गया है कि इसमें ड्रिल होल किया जाता है। जो नोचिंग होती है, ये सीमिंग होती है, मैं थोड़ा इसमें बारे में बता देता हूँ। नोचिंग क्या होता है, जब हम सीट को मोड़ते हैं तो सीट तर के ऊपर ओवरलैप होने लगती है, तो ओवरलैपिंग से बचाने के लिए नोच का उपयोग करते हैं। सीमिंग क्या होती है, सीम होता है सीटों का जोड़ने की विधि को हम सीमिंग कहते हैं। हेमिंग क्या होता है, हेमिंग होती है सीट के किनारे को मजबूत बनाने के लिए थोड़ा मोड़ दिया जाता है। जिस तरीके से हम कपड़े में तुरपाई करते हैं कपड़े को मोड़कर, उसी तरीके से सीट के किनारे को भी मोड़ा जाता है, उसे हम हेमिंग कहते हैं। तो हम एक के साथ बहुत सारे क्वेश्चन कनेक्ट करके पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, दसवां क्वेश्चन हमारा है कि स्प्रिंग बैक में स्प्रिंग बैक सीट में किस पर निर्भर करता है। जो अभी अभी मैंने बताया कि सीट बैक जाती है मोड़ने के बाद कुछ ना कुछ थोड़ी बहुत, ये स्प्रिंग बैक किस पर निर्भर करता है, सीट की मोटाई पर, सीट के रेडियस पर, सीट के मेटल पर। तो ये सारी चीज़ों पर निर्भर करता है। सीट की मोटाई पर भी निर्भर करता है, रेडियस पर भी निर्भर करता है, मेटल पर भी निर्भर करता है, सभी। तो इसका आंसर सभी हो जाएगा। अब कैसे, ये मैं बता देता हूँ।
सीट की मोटाई जो होती है, अगर सीट की मोटाई ज़्यादा है तो वो कम बैक होगा, सीट की मोटाई कम है तो उसमें फ्लेक्सिबिलिटी ज़्यादा होगी, अधिक बैक होगा। सीट का रेडियस, यदि सीट का रेडियस बड़ा है तो कम बैक होगा, छोटा रेडियस है तो अधिक बैक होगा। सीट का मेटल, यदि हमारा मेटल जो है स्प्रिंग स्टील का है तो स्प्रिंग बैक अधिक होगा क्योंकि उसमें स्प्रिंगनेस का गुण होगा। यदि ये हमारा एल्यूमिनियम का है तो कम स्प्रिंग बैक होगा। तो इस तरीके से हमारा आंसर, सभी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप जो जिस तरीके से आप समझ रहे हो, वीडियो देख रहे हैं, तो पूरा वीडियो देखिए, क्योंकि हमें नौकरी चाहिए तो नौकरी चाहिए तो हमें आलस नहीं दिखाना पड़ेगा, क्योंकि एक श्लोक आपने पढ़ा है, सुना है, आलस्य कुतो विद्या, यानी आलसी व्यक्ति को विद्या कभी नहीं मिलती है। इसलिए आलस को आप हटाइए और हमारा पूरा वीडियो देखिए और समझिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, बीआईएस के अनुसार सीट की मोटाई किसमें पाई जाती है? जो हमारा बीआईएस सिस्टम होता है इसमें सीट की मोटाई को जो, वैसे सीट जो है लंबाई, चौड़ाई और थिकनेस के अनुसार आती है, तीनों के अनुसार, लेकिन हम लंबाई और चौड़ाई की बात नहीं कर रहे हैं, हम ओनली वन किसकी बात कर रहे हैं, थिकनेस की, कि सीट की थिकनेस किसमें आती है, मिलीमीटर में नहीं आती है, मीटर में नहीं आती है, टेम्पलेट में नहीं आती है, गेज में आती है। सीट की मोटाई गेज में आती है, इसके लिए एक एस डब्ल्यू जी गेज होता है जिसे हम स्टैंडर्ड वायर गेज कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, सीट के गेज कितने नंबरों में पाए जाते हैं? तो सीट के गेज जो होते हैं हमारे 50 नंबर होते हैं। ये question very very most question है, ये DMRC LMRC में आ चुका है कि सीट के कितने नंबरों में पाए जाते हैं। तो सीट के जो गेज होते हैं, जो स्टैंडर्ड वायर गेज होता है, ये 50 नंबरों में पाया जाता है। कई किताबों में इसकी गलत आंसर दे रहे हैं, तो आप इस क्वेश्चन को विशेष तौर से ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट थर्टीन क्वेश्चन, गेज के बारे में सही कथन नहीं है। देखिए इसमें नहीं लिखा, नहीं वाले क्वेश्चन में हमें डबल पावर लगानी है, तो हम कैसे डबल पावर लगाएंगे, हम ध्यान रखेंगे कथन नहीं है तो हमें नहीं है तो हमें सही वाले इसमें से हटा देने हैं, तो नहीं वाला अपने आप बच जाएगा। सात बटे जीरो सबसे बड़ा होता है, तो ये सही बात है बिल्कुल, सात बटे जीरो सबसे बड़ा होता है क्योंकि इसके नंबर उल्टे चलते हैं। सात बटे जीरो बड़ा होगा, छः बटे जीरो और छोटा होगा, जीरो और छोटा होगा, एक नंबर और छोटा होगा, दो नंबर और छोटा होगा, पचास नंबर सबसे छोटा होगा। तो देखिए इसमें दूसरे नंबर में लिखा हुआ पचास नंबर सबसे छोटा, ये भी सत्य बात लिखी है। इसका नंबर बढ़े तो साइज घटेगा, तो जितना नंबर बढ़ेगा साइज घटेगा, ये भी सत्य बात लिखी है। हमें सत्य बात इसमें नहीं बतानी है, असत्य बात बतानी है, गलत बात बतानी है। तो इसका जो फोर्थ आंसर लिखा हुआ है ये गलत बात लिखी हुई है कि नंबर बढ़े तो साइज नहीं घटेगा, जबकि नंबर बढ़ने पर साइज घटता है। इसमें लिखा नहीं घटेगा, तो ये गलत बात लिखी, इसलिए हमारा फोर्थ आंसर ही राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, किसी सीट को लेथ मशीन में बांधकर बर्तन बनाने की विधि को क्या कहते हैं? ये बहुत ही स्टैंडर्ड क्वेश्चन है। आजकल आपने बहुत सारे वीडियो देखे होंगे या समझे होंगे कि जिसमें किसी सीधी प्लेट को बांधा जाता है लेथ मशीन पर और आगे इसमें दबा दबा कर कोई तसला या कोई प्लेट या कोई कटोरी बनाई जाती है, तो उस विधि को हम स्पिनिंग कहते हैं। उस विधि का नाम है स्पिनिंग। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा स्पिनिंग। अब हम और ऑप्शन लिखें उनके बारे में बता देते हैं।
ड्राइंग, जब किसी पंच और डाई के द्वारा प्रेस करके कोई बर्तन बनाया जाता है तो उसे हम ड्राइंग कहते हैं। डेंटिंग, जब कोई सीट या कोई चद्दर या कोई गाड़ी की सीट या ट्रक, कोई भी सीट होती है जब दब जाती है तो उसको हम अंदर से ठोक कर उसको सीधा करते हैं तो उसको डेंटिंग बोलते हैं। और पेंटिंग होता है जो उसके ऊपर पेंटिंग की जाती है, तो पहले डेंटिंग की जाती है फिर पेंटिंग की जाती है। तो तुमने देखा होगा कार मैकेनिक वाले के स्थानों पर लिखा रहता है कार की डेंटिंग एंड पेंटिंग। इसके बाद बरिंग लिखा हुआ है, ये बरिंग एक नया शब्द है। बरिंग क्या होता है, जब किसी डब्बे को बनाया जाता है तो डब्बे का नीचे तो तली रहती है, तो ऊपर जो किनारे होते हैं इन किनारों को मोड़ के 90 डिग्री में मोड़ा जाता है, इस तरीके से किनारा मोड़ा जाता है, तो इस मोड़ मोड़ने वाले किनारे की, की आप कहते हैं बरिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, निम्न में सही कथन पहचानो। अब हमें सही पहचानना है तो हमें असत्य बात को हटाना पड़ेगा। हम देख लेते हैं, धातु का गलनांक 700 डिग्री सी से कम होगा उन पर ब्रेजिंग नहीं होगी, इसमें लिखा हुआ है। तो ये मैं बता देता हूं आपको, जिनका गलनांक 700 डिग्री सी से कम होता है उसमें ब्रेजिंग वाकई नहीं होती है। तो ये सत्य बात लिखी है, क्यों नहीं होती है मैं अभी बाद में बताऊंगा। पहला आंसर। दूसरा, जिन धातु का गलनांक 700 डिग्री से अधिक होगा उन पर ब्रेजिंग नहीं होगी, होती है। जिसका 700 डिग्री सी से अधिक होता है उसमें ब्रेजिंग होती है, तो ये तो गलत बात लिखी हुई है। जिन धातु का गलनांक 300 डिग्री सी से कम होता है उसमें सोल्डरिंग होगी, नहीं होती है। जिसका 300 डिग्री सी से कम होता है उसमें सोल्डरिंग कभी नहीं हो सकती है। तो पहला आंसर इसका राइट आंसर है, सही कथन है। 700 डिग्री सी से कम होगी उसमें ब्रेजिंग नहीं होगी। अब मैं बता देता हूँ, ब्रेजिंग और सोल्डरिंग दोनों में बेस धातु नहीं पिघलती है, इसमें केवल जो हमारा फिलर मेटल होता है, जो जोड़ने वाला मेटल होता है, वही पिघलता है। देख लीजिए, जैसे मान लीजिए दो बेस प्लेटें हैं, इनको हमें ब्रेजिंग के द्वारा जोड़ना है, ये बेस प्लेटें हैं दोनों, ये बेस मेटल है, तो इनका गलनांक 700 डिग्री सी से कम है, इनको हमें पिघलाना नहीं है, लेकिन केवल हमें ब्रेजिंग के द्वारा इसको जोड़ना है और लेकिन पिघलाना नहीं है। लेकिन ब्रेजिंग का टेम्परेचर जो होता है वो लगभग आठ सौ साढ़े आठ सौ डिग्री सी होता है। अब साठ आठ सौ से साढ़े आठ सौ डिग्री सी पर जब हम ब्रेजिंग करेंगे तो हमारा ब्रेजिंग का मेटल तो पिघलेगा, लेकिन ये सीटें भी पिघल जाएंगी, क्योंकि सीटों का गलनांक जो है 700 डिग्री सी से कम है, तो उसमें ब्रेजिंग नहीं हो पाएगी भाई, क्योंकि हमें बेस मेटल को नहीं पिघलाना है। तो बेस मेटल का मेल्टिंग पॉइंट 700 डिग्री सी से अधिक होना चाहिए। जब अधिक होगा तो हमारा बेस मेटल नहीं पिघलेगा और हमारा जो फिलर मेटल होगा वो पिघल कर ऊपर ऊपर लेपित हो जाएगा। उसी तरीके से हमारा जो नीचे 300 डिग्री सी से यदि कम होता है तो हमारा सोल्डर जब हम पिघलाएंगे तो सोल्डर तो पिघलेगा, लेकिन हमारी सीट भी पिघल जाएगी, जो गलत है। हमें सीट को पिघलाने से बचाना है, तो जिसका गलनांक 300 डिग्री सी से अधिक होगा उसमें हम सोल्डरिंग कर सकते हैं। कम में सोल्डरिंग नहीं करेंगे क्योंकि इससे बेस धातु पिघल सकती है और हमारी ना सोल्डरिंग हो पाएगी ना ब्रेजिंग हो पाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्रेजिंग में उपयुक्त फ्लस्क है, तो ये सबको मालूम होगा, इसकी मैं ट्रिक बता देता हूँ। बा से ब्रेजिंग है और बा से बोरेक्स है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बोरेक्स हो जाएगा, इसको हम सुहागा कहते हैं। तो आप बा से ब्रेजिंग से बा से ध्यान रखेंगे, बी से या बा से ध्यान रखेंगे, बा से ब्रेजिंग और बा से बोरेक्स, तो बोरेक्स सुहागा इसका सबसे उपयुक्त फ्लस्क होता है।
इसका सोल्डरिंग में सबसे पहले कौन सी क्रिया होती है? जब हम कोई सोल्डरिंग कार्य क्रिया कहते हैं तो उसमें सबसे पहले क्रियाओं का एक क्रम होता है। तो मैं आपको बता देता हूँ, जिस तरीके से मान लीजिए ये हैचेट सोल्डरिंग आयरन है, इस तरीके कुल्हाड़ी जैसा रहता है, ये कॉपर का बना होता है, ये हैचेट सोल्डरिंग आयरन है। तो इसमें क्या होता है, शुरू शुरू में जब हम ब्रेजिंग कार्य क्रिया करते हैं तो इसके ऊपर जो है जो सोल्डर होता है हमारा, उसकी एक परत चढ़ा देते हैं। किसके ऊपर? सोल्डर आयरन के ऊपर एक सोल्डर की परत चढ़ा देते हैं। इससे क्या होता है, हमारा सोल्डर चिपकता नहीं है और सही सोल्डरिंग कार्य क्रिया होती है। तो इस सोल्डर आयरन की बिट पर सोल्डर चढ़ाने की क्रिया को हम टिनिंग कहते हैं। तो सबसे पहले इसमें क्या क्रिया की जाएगी? टिनिंग की जाएगी। ठीक है, टिनिंग करने के बाद टैकिंग होती है। टैकिंग क्या होता है, जब दो प्लेटों को इस तरीके से जोड़ना होता है तो उसमें छोटे छोटे टैग लगा देते हैं। टैग लगाने से क्या होता है कि हमारा धातु जो है, जो दो दो पीस है, ये एक वन पीस और एक टू पीस, ये पीस खिसकते नहीं, इसीलिए इसमें टैकिंग करते हैं। और टैकिंग क्रिया हमेशा बीच से की जाती है, बीच से इस तरफ और इस तरफ दोनों तरफ करते हैं। इससे हमारा जॉब बिल्कुल सही रहता है और डिस्टॉर्शन में नहीं होता है, त्रुटि में नहीं होता है। तो टैकिंग होगी। टैकिंग के बाद लिखा फ्लोटिंग। फ्लोटिंग क्रिया तब होती है जब टैकिंग हो जाती है। फ्लोटिंग का मतलब होता है धातु को पिघलाकर उसमें भरना, और जब हम भरते हैं उसी समय हम फ्लश को लगाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, ब्रेजिंग एक परमानेंट फास्टनर है, तो इसमें प्रयोग होने वाले स्पेल्टर का मिश्रण क्या होता है? जिस तरीके से मैंने अभी बताया था कि सोल्डर जो होता है हमारा, सोल्डर का जो मिश्रण होता है वो होता है पीबी प्लस एस एन। तो उसी तरीके से हमारा ब्रेजिंग में भी स्पेल्टर होता है, उसे हम स्पेल्टर कहते हैं। सोल्डरिंग में सोल्डर वायर कहा जाता है, ब्रेजिंग में उस चीज़ को स्पेल्टर कहा जाता है। तो हमारा जो स्पेल्टर होता है, स्पेल्टर हमारा कॉपर प्लस जिंक का मिश्रण होता है, जो पीतल जिसे हम कहते हैं। तो इसमें देख लीजिए copper plus zinc, third answer right answer दिया है इसका, copper plus zinc right answer हो जाएगा। तो अब इसमें क्वेश्चन हम और कैसे समझेंगे, तो सबसे पहले ऊपर ही लिखा हुआ है ब्रेजिंग एक परमानेंट फास्टनर है। ये क्वेश्चन भी अपने आप में एक क्वेश्चन है कि ब्रेजिंग किस तरीके का फास्टनर है, एक परमानेंट फास्टनर है। इसके बाद नीचे एक लिखा हुआ है कॉपर टिन और जिंक, ये हमारा गन मेटल का उदाहरण लिखा हुआ है सबसे नीचे। और ऊपर लिखा कॉपर प्लस टिन, ये कांसे का लिखा हुआ है। तो ये अपने आप में एक क्वेश्चन है। तो अगर आप जैसे मान लीजिए आपको ये दोनों चीज़ें आती हैं तो आप उसमें डिफरेंट करके, आप ये ए नहीं होगा, ए नहीं होगा, तो आप इस तरीके से जब आपको थोड़ी सी जानकारी हो जाएगी तो आप भी इस तरीके से छांट सकते हैं आंसर। चित्र में ए पार्ट का नाम बताना है। ये एक सोल्डरिंग आयरन बना हुआ है, आप देख लीजिए सोल्डरिंग आयरन है, देखिए ए पॉइंट है, बी पॉइंट है, तो ये सारे सोल्डरिंग आयरन के पॉइंट होते हैं। इनको मैं बता दूंगा अभी कौन से क्या है, लेकिन सबसे पहले हमें ये पार्ट को बताना है। तो ये पार्ट आगे है, देख लीजिए, अभी अभी मैंने बना के बताया था कि आगे से गर्मी दी जाती है, इसको हम बिट कहते हैं। तो इसका answer second answer right answer हो जाएगा, इसे बिट कहा जाता है, जो गर्मी देता है कॉपर का बना होता है। इसके बाद इसमें लिखा है एलिमेंट, एलिमेंट इधर बीच में रहता है, जो बी दिखा रहा है ये एलिमेंट दिखा रहा है। क्या होता है, ये इलेक्ट्रिक सोल्डरिंग आयरन है, तो इसमें एक, एक एलिमेंट लगा होता है इधर पे नाइक्रोम का, जो गर्म होता है एलिमेंट तभी ये बिट को गर्मी देता है। ठीक है, इसके बाद एलिमेंट हो गया। इसके बाद हैंडल है, ये हैंडल लगा हुआ है सी नंबर पे, लकड़ी का हैंडल होता है ताकि हमें गर्मी हाथ में ना लगे, क्योंकि लकड़ी जो होती है ये ताप की कुचालक होती है। इसको टर्मिनल कवर है, तो ये इधर पर डी नंबर पर जो लगा हुआ है वो टर्मिनल कवर लगा हुआ है, क्योंकि ये डोरी जो है इधर पे जुड़ी हुई है डी नंबर पे, तो ये डोरी को कवर करना पड़ेगा क्योंकि ऐसा रहेगा तो कहीं किसी के हाथ में लग सकता है करंट। इसके बाद ई जो है वो स्लीव लगी हुई है कवर को ढकने के लिए, और ई, ई के बाद जो एफ है ये हमारा एफ लगा हुआ है, ये डोरी को दर्शा रहा है जो हमारा वायर होता है इलेक्ट्रिक वायर। तो इस तरीके से सारे हमने बता दिया आपको, सारे याद करेंगे, कोई कहीं भी आ सकता है। ट्वेंटी क्वेश्चन, छोटी छोटी पार्ट पर कौन सी ब्रेजिंग विधि की जाती है इसमें सोल्डर आयरन से ब्रेजिंग ना हो। कई पार्ट ऐसे होते हैं छोटे छोटे रहते हैं, वो ब्रेजिंग की कई विधियां होती हैं तो उसमें ब्रेजिंग की नॉर्मल विधि का यूज नहीं हो पाता है। तो इसमें पहली विधि जो लिखी गई है छोटे छोटे पार्ट के लिए टॉर्च विधि लिखी गई है, जिसमें क्या होता है एक हाथ में हमारी टॉर्च रहती है इस तरीके से, और एक हाथ में हमारा स्पेल्टर का रॉड रहता है जिसे हम ब्रेजिंग रॉड कहते हैं। तो जहाँ पर हमें ब्रेजिंग करनी होती है वहाँ पर इससे आग निकलती है और ये हमारे हाथ में एक इलेक्ट्रोड रहता है, ब्रेजिंग रॉड रहता है जो मैंने इधर से बनाया है। तो इसमें हम पिघला कर कर सकते हैं, लेकिन ये छोटे जॉबों के लिए नहीं होती है, बड़े जॉबों फर्नेस विधि ये भी बड़े जॉबों के लिए रहती है। फर्नेस विधि कैसी होती है? फर्नेस विधि में हम क्या करते हैं, जिस जॉब पर ब्रेजिंग करनी है उसमें ब्रेजिंग के टुकड़े और फ्लश रखकर उसको भट्टी के अंदर रख देते हैं तो पिघल कर वो भर जाता है। इसका इंडक्शन विधि, इंडक्शन विधि में क्या होता है, जिस जॉब पर हमें ब्रेजिंग करनी होती है उस जॉब को बीच में रख देते हैं और उसके ऊपर से ऐसे इंडक्शन कॉइल जो है दूर दूर से ऐसे रख देते हैं। कुल मिला के इंडक्शन कॉइल के बीच में हम जॉब को रख देते हैं, लेकिन जॉब को हम कॉइल, जिस जॉब होता है जॉब को हम कॉइल से टच नहीं करते हैं। जैसे मैंने ये बनाया, कॉइल बाहर बाहर रहेगी और बीच में हम जॉब बीचों बीच रखेंगे। जिस तरीके से हमें इंडक्शन हार्डनिंग विधि आपको पिछले वीडियो में बताई थी कि जो हमारी केस हार्डनिंग की एक विधि होती है इंडक्शन हार्डनिंग, जिसमें हमारी सतह जो स्केल फ्री बनती है। क्यों स्केल फ्री बनती है? क्योंकि उसमें हमारा जो जॉब होता है इंडक्शन कॉइल से टच नहीं होता है, अर्थात हीटिंग माध्यम से टच नहीं होता है। तो इस तरीके से जो हमारा अब इसमें हम करंट देंगे तो हमारी इंडक्शन कॉइल जो होगी गर्म होगी, तो ये अपनी गर्मी जो है बीच में रखे जॉब को दे देगी, तो हमारा जॉब गर्म हो जाएगा और इसमें हमारा जो स्पेल्टर होगा पिघलकर बीच में भर जाएगा। इस विधि का उपयोग भी बड़े जॉबों के लिए किया जाता है। तो एक स्वीटिंग विधि होती है, ये छोटे जॉबों के लिए होती है। उसको क्या करते हैं, दो छोटे पीस रहते हैं तो उन दोनों छोटे पीसों के बीच में फ्लास्क और स्पेल्टर या स्पेल्टर के टुकड़े रखकर इसको क्लैम्प कर देते हैं दोनों को, और क्लैम्प करने के बाद इसको हम गर्म कर देते हैं तो जो हमारा बीच में जो फ्लैस्क होता है और स्पेल्टर होता है दोनों टुकड़ों को जोड़ देता है और ये स्वीटिंग विधि हो जाती है। तो कई बार एग्जाम में स्वीटिंग विधि इस तरीके से आ सकती है कि छोटे छोटे जॉबों के लिए जोड़ने के लिए ब्रेजिंग की कौन सी विधि का उपयोग करते हैं, तो इस स्वीटिंग विधि का उपयोग करते हैं। तो दोस्त हमारा वीडियो देखने के लिए थैंक यू, और लगातार तैयारी करने के लिए आप हमारे चैनल Fitter Fighter को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एवं बेल आइकन जरूर दबाएं और इसी तरीके से तैयारी करते रहें। आज के लिए इतना ही, ओके, जय हिंद।